इस वीडियो में मेरा तुमसे एक प्रश्न है कि क्या तुम इस आकृति में ये जो कोण है डी ई सी इसका माप निकाल सकते हो क्या? तो मेरा सवाल ये है कि तुम्हें निकालना है इस कोण डी ई सी का माप। तो क्यों ना तुम इस वीडियो को यहाँ रोको और खुद से इसे हल करने की कोशिश करो और फिर वापस आओ। तो चलो अब इसे साथ में करते हैं। अब यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये जो कोण डी ई सी है उसका ये जो बिंदु ई है वो परिधि पर स्थित है। तो यानी कि ये जो कोण डी ई और सी हुआ, ये तो हुआ एक अंतर्लिखित कोण। तो अगर ये अंतर्लिखित कोण है तो इसकी अंतखंडित चाप कौन सी है? तो यहाँ पे मुझे दिख रहा है ये जो कोण है डी ई सी, इसकी अंतखंडित चाप है सी डी। तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ कि इसकी जो अंतखंडित चाप है वो है सी डी। अब ये तो हमारा प्रश्न था जो हमें जानना था, लेकिन आकृति में हमें दिया क्या गया है? आकृति में हमें दिया गया है कोण सी एफ डी का माप जो दिया गया है हमें 50 डिग्री। तो चलो इसके बारे में बात करते हैं कि हमें दिया गया है कोण सी एफ डी का माप। अब ये कोण भी तो अंतर्लिखित कोण हुआ और इसकी अंतखंडित चाप कौन सी दिख रही है? तो यहाँ पे सी एफ डी की जो अंतखंडित चाप है वो भी तो सी डी ही दिख रही है। तो यहाँ पे सी एफ डी कोण की जो अंतखंडित चाप है वो भी सी डी ही है। तो हम जानते हैं कि अगर दो अंतर्लिखित कोण की एक ही अंतखंडित चाप हो तो दोनों अंतर्लिखित कोण बराबर होते हैं। तो यहाँ पे अगर इस अंतर्लिखित कोण का माप है 50 डिग्री तो ये वाले अंतर्लिखित कोण का भी माप होगा 50 डिग्री। तो हमें हमारे सवाल का उत्तर मिल गया। तुम इसे एक दूसरे तरीके से भी कर सकते थे कि यहाँ पे ये जो अंतर्लिखित कोण है सी एफ डी, जिसका माप हमें 50 डिग्री दिया गया है, तो अंतर्लिखित कोण के प्रमेय के द्वारा इसकी जो अंतखंडित चाप होगी उसका माप होगा इसका दो गुना, यानी कि यहाँ पे जो अंतखंडित चाप है सी डी उसका जो माप होगा चाप सी डी का वो होगा इसका दुगना, यानी कि ये बराबर होगा 100 डिग्री के। तो अब हमें चाप सी डी का माप मिल गया जो 100 डिग्री है। तो अब वापस से अगर अंतर्लिखित कोण के प्रमेय को हम लगाएंगे पर उल्टा, तो माप सी डी का हमें दिया गया है 100, तो इसका जो अंतर्लिखित कोण होगा डी ई सी उसका माप होगा 100 का आधा, यानी कि 50। तो जिस तरीके से चाहो तुम इसे कर सकते थे।